राज्य के भारतीय जनता पार्टी नेता वर्तमान में फोन टैपिंग मामले को लेकर राज्य सरकार पर हमला कर रहे हैं। भाजपा नेताओं के एक प्रतिनिधि मंडल ने फोन टैपिंग मामले में हस्तक्षेप करने के लिए आज सुबह राज्यपाल से मुलाकात की। बैठक के बाद एक संवाददाता सम्मेलन में बोलते हुए विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ने कांग्रेस की गैर मौजूद पार्टी होने के लिए आलोचना की। उन्होंने यह भी कहा कि कांग्रेस को इसमें अपनी बात रखनी चाहिए। अब कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने फडणवीस की आलोचना का जवाब दिया है।
मुंबई में एक संवाददाता सम्मेलन में बोलते हुए नाना पटोले ने कहा कि हम देश को बेचकर देश नहीं चला रहे थे। फडणवीस सरकार में सभी लोगों ने हिस्सेदारी और नुकसान देखा है। हम सरकार को प्रत्येक मंत्रालय में आरएसएस के सदस्यों की संख्या, फडणवीस के मंत्रालय में आरएसएस के सदस्यों की संख्या की घोषणा करने जा रहे हैं। मैं मुख्यमंत्री से मिलूँगा और इन मुद्दों पर चर्चा करूँगा। जो लोग भ्रष्टाचार में लिप्त है वे भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे हैं। नाना पटोले ने कहा कि हम देश को बेचकर देश नहीं चला रहे थे। कांग्रेस ने इस देश को महाशक्ति बनाने की कोशिश की, लेकिन अगर देश को बेचने वाले और इसे चलाने वाले लोग कांग्रेस को साझा करने के लिए कह रहे हैं तो राज्य सरकार को फडणवीस सरकार में किए गए पापों को उजागर करना चाहिए। चूँकि सभी जानते हैं कि किसका रोल परमबीर सिंह का था, जनता जानती है कि भारतीय जनता पार्टी को उसका हिस्सा कैसे मिलता है। हमने अपनी भूमिका विधानसभा में प्रस्तुत की थी, नाना पटोले ने कहा। नाना पटोले ने आरोप लगाया कि रणनीति को किसानों के आंदोलन से ध्यान हटाने के लिए डिजाइन किया गया था। भारतीय टीकाकरण और मुद्रा संचित से वंचित थे, जबकि महाराष्ट्र में कोरोना वीर की संख्या बढ़ रही है। केंद्र अभी भी अपर्याप्त टीके प्रदान कर रहा है। एक तरफ केंद्र सरकार पाकिस्तान का टीकाकरण कर रही है, लेकिन महाराष्ट्र और देश के गरीबों का टीकाकरण नहीं किया जा रहा है। नाना पटोले ने कहा कि भाजपा इन बुनियाद मुद्दों पर गुमराह करने की कोशिश कर रही है और कांग्रेस की भूमिका को राज्य सरकार को गंभीरता से लेना चाहिए। राज्यपाल की भूमिका संदिग्ध है और राजभवन भारतीय जनता पार्टी कार्यालय बन गया है। उन्हें यह कहने का अधिकार है कि वे क्या कहते हैं, लेकिन नाना पटोले ने कहा कि महाराष्ट्र को बदनाम करने का ठेका जनता माफ नहीं करेगी। फडणवीस खुद जज बन चुके थे। आरोप लगाने के बाद वह अपने मंत्रियों को क्लीन चिट देता था। उन्होंने उस समय इस्तीफा क्यों नहीं दिया? राजनीति में आरोप है, लेकिन सच सामने आने तक इस्तीफा देना गलत है। कांग्रेस की भूमिका दोषियों के खिलाफ कार्रवाई करने की है। आरोपों के बाद नाना पटोले ने कहा कि यह परमबीर सिंह के लिए अच्छा था। परमबीर सिंह दोषी है और अनिल देशमुख को जांच करनी होगी। उद्धव ठाकरे फडणवीस की तरह जज नहीं है। जब वे मुख्यमंत्री थे तब नाना पटोले ने एक न्यायाधीश की भूमिका निभाने के लिए फडणवीस की आलोचना की। मुख्यमंत्री की चुप्पी के बारे में पूछे जाने पर उन्होंने कहा कि जब मनमोहन सिंह नहीं बोल रहे थे तो प्रधानमंत्री की आलोचना की गई थी। अब प्रधानमंत्री बोलका मिलने के बाद क्या आपने देखा कि देश का क्या हुआ? जब वे मुख्यमंत्री थे तब केवल फडणवीस बोल रहे थे। वे प्रवक्ता और मुख्यमंत्री थे। वह उद्धव ठाकरे का स्वभाव नहीं है।
यह राज्य के मुख्यमंत्री पर निर्भर है कि वह कब और क्या कहते हैं। क्या केंद्र ने फैसला किया है कि विपक्ष के नेता को बोलना चाहिए और मुख्यमंत्री को बोलना चाहिए? लोकतंत्र में सभी का स्वभाव अलग होता है। फडणवीस जज और प्रवक्ता की भूमिका निभा रहे थे, यही उनका सवाल था। अगर मैं सरकार में होता तो परमबीर सिंह को निलंबित कर दिया गया होता। उनका सवाल अब यह है कि उन्हें सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय जाना चाहिए। यह सब मोहन डेलकर मामले के बाद शुरू हुआ। अभी पूछताछ जारी है। हम दबाव लाए, आयोग कह रहे थे कि कोई मामला दर्ज नहीं किया जाएगा। नाना पटोले ने कहा, अगर मैं मुंबई जैसी संवेदनशील जगह पर रहता तो मुझे निलंबित कर दिया जाता। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.